आंध्रि प्रदेश में प्रवेश करते ही राहूल गांधी ने तोर डाले सारे रिकॉर्ड भीर देखकर बॉकलाई भाजपा कॉंग्रेस की भारत जोड़ोई यात्रा मंगलवार को आंध्रि प्रवेश कर चुकी है राहूल गांधी समेथ अन्यकारे करताओं के आंध्रि प्रदेश पहुचते ही राज्य कॉंग्रेस अध्यक्ष साकेश यलजानात और अन्यवरिष्ट नेताओं ने उनका स्वागत किया कारिक्रिम की मुताबिक यात्रा में राहूल गांधी, अलूरू, हट्टी बेलागल और मुनु कूर्ती में ये पद्यात्रा करेंगे इसके बाद वह अदोनी के छगी गाउं में रात्री विश्राम करेंगे यह यात्रा 21 अक्टूबर तक आंध्रदेश में जारी रहीगी, इसके बाद यात्रा तेलंगाना के रास्ते करनाटक में फिर से प्रिवेश करीगी भारत जोड़ यात्रा 7 सितंबर से कन्या कुमारी से शुरू हुई थी जो कि अब तक चार राजियों तमिलनाडू, केरल, करनाटक और आंध्रदेश से गुज़र चुकी है यात्रा का समापन कश्मीर के श्रियंगर में होना है बताते चले कि भारत जोड़ यात्रा 9 नवंबर को महराश्ट्र में प्रिवेश करेगी सूत्रों के मुताबिक यहाँ NCP सुप्रीमों, शरत पवार और उनकी पेटी, लोक सबा सांसर, सुप्रीय सुले यात्रा का स्वागत कर सकते हैं यह दूसरा मौका होगा जब कॉंग्रेस की भारत जोड़ यात्रा में विपक्ष का कोई शीर्ष नेता नजर आएगा इससे पहले 7 सितंबर को तमिलनादु के CM और DM के प्रमू, MK स्टालीन को यात्रा शुरू होने पर कन्या कुमारी में राहूल गाधी को तिरंका सौपते हुए देखा गया था कॉंग्रेस की 3570 किलोमीटर की भारत जोड़ यात्रा 12 राज्यो से उज़रेगी यह दक्षिन में कन्या कुमारी से उत्तर में कश्मीर तक 3570 किलोमीटर का सफर पूरा घरेगी इस यात्रा में राहूल गाधी बेरोजगारी और महेंगाई के मुद्दे पर केंद्र सरकार पनिशाना साथते रहे हैं वाइनाट के सांसाथ अपनी जन सभाओं के दौरान साम्प्रदाई सदभाओं की बात करते रहे हैं फिल हाल आप इस खबर के बारे में क्या सोफते समझते हैं हमें कमेंटर गेज़ ज़रूर में देए यूज़ एस कसे प्रिया